आपका देनिक रासी फल लेकर बात करेंगे सुक्रबार 17 मई का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है दोस्तों यह रासी फल आपके चंद रासी पर आधारित है इसे आप अपने नाम रास के आधार पर भी देख सकते हैं आज के रासी फल में आपके लिए नुक्री और व्यापार कैसा रहेगा आज आपका लेंदेन परिवार और मित्रों के साथ सम्मंध आपका प्रेम जीवन आपका बेवाहिक जीवन और आज सेहत आज दिन भर किस प्रकार से रहने वाली है सुबह सुब घटनाओं का भविस फ पड़ेगा या फिर किस तरह के अच्छे अबसर आपको प्राप्त होंगे दैनिक रासी फल को जानकर आप दोनों ही परिस्थितियों के लिए हमेशा सतर कौर साबधान रहेंगे तो आईए रासी फल से पहले पंचान के बारे में जानते हैं सुक्रवार 17 माई 2024 बैसाक सुक परनिया रास में प्रवेस कर जाएंगे बात करें अगर मुहुरतों की तो ब्रह्म मुहुरत रहेगा चार बच के 6 मिनट से 4 बच के 48 मेर तक अब जीत मुहुरत रहेगा 11 बच के 50 मेर से 12 बच के 45 मेर तक विजय मुहुरत रहेगा 2 बच के 34 मेर से 3 बच के 28 मेर तक आज अमर बच के 18 मिनाट तक राहुकाल के समय किसी भी सुभ और अच्छे कारियों की सुरुआत नहीं की जाती है अब आई जान लेते हैं आपके रासिफल के बारे में सिंगर मकररास के दोस्तों आज का दिन आपके लिए सुक सुभिधाओं को बढ़ाने के लिए रहेगा आप अपने सुभिधाओं में ब्रिद्ध के लिए अच्छा खासा धन लगा सकते हैं आपको अपने बढ़ते खर्चे पर रोक लगानी होगी यदि आप किसी प्रापर्टी की खरीदारी करेंगे तो उसमें भी आपको अच्छा लाब मिलने के संभावना है कार्शेतर में आपके कामों के लिए आपको पुरुषकार भी मिल सकता है साथ ही आज का दिन आपके लिए कुछ मामलों में खुसिया लेकर आने वाला है आपका बिजनेस अच्छी तरह से ग्रो करेगा और आपकी योजनाई मन मताबिक पूरी होगी और उससे आपको लाब भी होगा जिससे आपको अत प्रद्रिध का कारण बन सकता है यह आपने परिवार से जो गुप तबाते रखी थी तो औरस के सदस्यों के सामने आ सकती आपका कोई लेन देन सम्मंधित मामला यदि लंबे समय से उल्जा हुआ था तो यह भी सुलचता दिख रहा है अजनबियों से किसी भी प्रकार का कोई लेन देन ना करें बिजनेस में आपकी योजनाई गती तो पकड़ेंगी लेकिन फिर भी वह आपको अच्छा लाब देन कारी छेतर में आप अपनी अच्छी सोच का लाब उठाएंगे आप कारी छेतर में कोई बड़ा कदम भी उठा सकते हैं आप संतान के केरियर को लेकर किसी बच्चत की योजना में धन लगाएंगे जो जातक बैंकिंग छेतरों में कार्यत हैं उन्हें साबधान रहने के आज आपको आए और बैका संतुलन बना कर रखना होगा अपने खर्चों को सीमित रखें तभी आप अपनी आए को बढ़ाने के बारे में सोच बिचार कर सकते हैं आपको किसी काम को लेकर अपने पिताजी से बाच्चीत करनी होगी आपके बेवसाई की कुछ ही हो जनाएं आज रफ्तार में रहने वाली हैं और आप अपने किसी मित्र से लंबे समय बाद मिलेंगे तो पुरानी बातें बीच में आज ना लाएं ससुराल पक्ष के किसी बेक्टी ने यदि आप से धन उधाल लिया था तो यह आपको बापस दे सकता है आपको अपनी आर्थिक स्थ पिदी को लेकर कुछ चिंता बार बार परेसान करेगी मकर आज आज आप बाहनों के प्रयोक से साबधानी बरते हैं अन्यता दुरगट ना हो सकती है जीवन साथी से यद कुछ खटपट चल रही है या किसी प्रकार की अन्बन है तो यह भी आज दूर होती नजार आएगी आप अपनी मनमर्जी चलाने के कारण कुछ कामों में नुकसान आप अपना खुद का कर सकते हैं आपको अपने पिता जी की कोई बात बुरी लग सकती है लेकिन फिर भी आपने उसे कुछ नहीं कहेंगे आपकी बिरोधी आपके खिलाप कुछ सड़यंत रस सकते हैं जिसमे तो अपने भाई वा बहनों का भी आज सहयोग मिलने वाला है अपनी मन में चलड़ी उलज़न को किसी दूसरे से आज सेर ना करें नहीं तो वह इसका गलत फायदा उठाने की कोशिस करेगा परिबार में ये किसी प्रकार की कोई कलह लंबे समय से पैर पसा रहे हुए थी त कल फिर से एक नहरा स्फल के साथ हम आपके साथ होंगे जैसानी देव